हेलो गाइज, आप सभी को नमस्कार। मेरा नाम Satish Kumar. गाइज आज के वीडियो में बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक है Counting, Counting OCD। मतलब क्या होना कि एक तो Counting करना आम बात है, हर एक लोग जो है कि मतलब Counting करते हैं, चाहे रुपया पैसा देने के वक्त हो, चाहे कोई सामान किनने के वक्त हो या कोई चीज़ गिनने के वक्त हो, Counting करना अच्छी बात है। लेकिन बार बार Counting करना, एक ही बार एक ही चीज़ को एक ही को बार बार वहम के रूप में आना, और वह वहम जो है कि बार बार चिंताएं, डर, घबराहट, एंजाइटी पैदा करना अपने शरीर के अंदर, अपने माइंड के अंदर प्रेशर क्रिएट करना, ये जो है एक बीमारी का रूप है जिसको हम लोग Counting OCD का नाम देते हैं, जो कि Counting OCD है। इसमें क्या क्या होता है लोगों के साथ दोस्तों, इस, इस फेज से हम भी 8 से 10 साल गुजरे हुए हैं। इस Counting OCD की प्रॉब्लम पहले मुझे भी हुई थी, जिसमें क्या होता था कि अगर हम अपने बारे में बात करें तो Counting बार बार करते हैं, जैसे कि हाथ भी हमको धोना होता था तो 8 बार 10 बार करके काउंट करते थे, चाहे हम उठक बैठक करते थे पहले तो उठक बैठक करते थे तो हम अपने एग्जाम से उसको जोड़ देते थे कि हमारे एग्जाम में इतना नंबर आ जाएगा, इतना हम उठ-, उठक बैठक कर लेंगे, जबकि ये सच नहीं था। जब, जबकि हम, हम किसी दिन जो है कि कम ही किए लेकिन थक गए तो हमारे ऊपर प्रेशर बनने लगता था, एग्जाम में इतना ही नंबर आएगा। ऐसा ऐसा जो है कि अगर आपके साथ भी कोई चीज़ से, हम तो एग्जाम के नंबर से जो है कि उसको अथी करते थे, मतलब जो है कि रिलेट कर लेते थे। आप, आप हो सकता है किसी दूसरे चीज़ से रिलेट कर सकते हैं, रुपया पैसा से रिलेट कर सकते हैं। और Counting में क्या क्या होता था, जब हम ताला लगाते थे तो हमको काउंट करना पड़ता था, इतना बार, इतना बार, 8 बार, 10 बार, 20 बार, ऐसा ऐसा जो है कि मेरा एक पैटर्न बन चुका था, ठीक, जिसके कारण से क्या होता था कि हम बार बार काउंट करते थे। और क्या होता था कि मतलब जैसे कोई सामान को हम कहीं रखते भी थे तो इतना बार जो है गिनना पड़ता था। लेकिन आज वो समस्याएं से निकल चुके हैं, क्योंकि ये चीज़ जो है ना, जब हम देखें कि इसका रियलिटी से कोई कनेक्शन ही नहीं है, और वो क्या करेगा, किसी किसी को, अब हम बात करते हैं कि लोगों के साथ भी क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं। ये जो है ना, किसी किसी को तो हाथ धोने में, उम, या जो है कि 8 बार 10 बार या मतलब कोई, कोई एक पैटर्न बन जाता है, एक फिक्स नंबर बन जाता है कि इतना बार करना है। किसी को पैसा दे रहे हैं तो उनको एक बार में संतुष्टि ही नहीं मिलेगा गिन करके, उनको 5 बार 2 बार गिनना है, फिर भी मन, मन जैसे इमेज ला दिया कि फिर से गिनो, तो मन जो है तसल्ली के लिए बार बार गिन रहा है। लेकिन उससे क्या हो रहा है कि Counting OCD की बीमारी और बढ़ते जा रही है। और नंबर को भी लेकर के कोई एक पार्टिकुलर नंबर को, जैसे किसी को 8 नंबर, किसी को 11 नंबर, किसी को 13 नंबर को लेकर के जो है ना मतलब चिंता, डर, घबराहट होने लगता है। वो नंबर को देखते ही उसके अंदर मन में अजीब सा घबराहट, चिंता, डर, ये जो है कि मतलब घबराहट सा जो है कि होने लगता है। उसके वजह से दो सिम्टम्स होने लगते हैं, माइंड के लेवल पर जो है कि उनको एक जो है कि अलग होने लगता है माइंड के लेवल पर, एक जो है कि बॉडी के लेवल पर भी जो है कि मतलब फील होने लगता है। बॉडी के लेवल पर क्या मतलब चेस्ट के पास पेन होना, या जो है कि पेट में गुड़गुड़ी होना, या जो है कि मतलब confidence कम हो जाता है। कोई भी काम करेंगे तो उसमें confidence नहीं, वही ओवर थिंकिंग चलते रहता है कि ओवर थिंकिंग, हमने जो किसी को पैसा दे दिए या कोई काम जो चेकिंग कर रहे, कपड़ा भी खरीदने जाते हैं यहाँ तो उनको भी काउंट करते हैं कि इतना बार काउंट करके लेंगे, मतलब सब चीज़ उन Counting के रूप में वो करने लगते हैं। और वो दिन प्रतिदिन वो डाउट को आप ठीक करने का प्रयास करते हैं, लेकिन वो बढ़ता चले जाता है, वो OCD बीमारी का रूप ले लेता है। अब यहाँ बात करते हैं किसी किसी को दिन को भी लेकर के भी हो जाता है, जैसे सोमवार, मंगलवार, बुधवार हुआ, कोई पार्टी जैसे कोई बृहस्पतिवार को बोलते हैं ये काम नहीं करना चाहिए, या जो कोई बोलते हैं जो शुक्रवार को ये काम नहीं करना चाहिए, शनिवार को ये काम नहीं करना चाहिए। मन में तरह तरह का जो है ना मतलब एक मन में जो है ना डर सा जो है कि एक जो है कि एंजाइटी सा, एक तनाव सा, एक प्रेशर सा लगा हुआ रहता है कि मतलब जो है ना मतलब कोई भी काम करते हैं तो डर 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 के करते हैं, मतलब कि एक confidence के साथ नहीं कर पाते हैं। तो वो चीज़ जो है ना अगर हो रही है तो ये जो है कि Counting OCD के आपके अंतर्गत आता है, OCD के समस्याएँ के रूप के में आता है। कोई कोई लोग प्रसाद भी चढ़ाते हैं तो वहाँ भी काउंट करते हैं। यहाँ पर जो है कितने इतने लोगों के सिम्टम जो है कि होते हैं कि मतलब हर एक चीज़ काउंट करना पड़ जाता है। सीढ़ी चढ़ते हैं तो उसको भी काउंट करते हैं, अगर कहीं पर जो है कि किताब पढ़ रहे हैं तो उसको पेज को उल्टा के काउंट करते हैं। Counting, बार बार Counting, जिसके अंदर की वहम पैदा होता है, बार बार वहम पैदा होता है। और इसके वजह से जो आप बार बार करते हैं तो माइंड की कंडीशनिंग हो जाती है और वो आपके कॉन्शियस माइंड से जो है कि सबकॉन्शियस माइंड में चल जाता है, जिसके कारण से क्या होता है एक समय के बाद आप कहने लगते हैं ये विचार क्यों आ रहा है, ये तो आपके सबकॉन्शियस माइंड से आ रहा है, वो एक पैटर्न बन गया, एक आपका कंडीशनिंग बन गया, वो अट्रैक्ट अपने आप जो है कि विचारे आ रहे हैं, अपने आप आपको Counting करने का जो है कि जो है कि फील होता है, काउंट कर लेते हैं, नहीं करेंगे तो फिर कुछ नुकसान हो जाएगा, कुछ हमारे साथ बुरा हो जाएगा, हमारे परिवार वाले के साथ कुछ नुकसान हो जाएगा, हमारे जो है कि कुछ ऐसा ऐसा चीज आपको जो है ना दिखाते रहता है माइंड। और इसके वजह से क्या होता है कि आप जो है कि डरते रहते हैं और परेशान होते हैं। कभी-कभी कंपल्सन के रूप में जो है कि आप कंपल्सन करते रहते हैं, बार-बार जो है गिनते रहते हैं। अब बात करते हैं इससे बाहर निकलने के लिए क्या किया जाए। दोस्तों बाहर निकलने के लिए जो है कि Counting क्या है, पहले ये चीज समझते हैं। Counting जैसे आप Counting मतलब one two three four five six seven eight nine ten, ये क्या है? Counting नंबर है। इसको किसने बनाया? इसको एक मानव ही तो बनाया हुआ है ना, मनुष्य ही तो बनाया हुआ है ना, कि मतलब Counting बनाया हुआ है। और दिन, दिन भी जो है कि सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, ये किसने बनाया? एक यहाँ का मानव ही तो बनाया है कि कोई भी दिन को पहचानने के लिए बनाया गया है, ना कि जो है कि आपको जो है कि यहाँ पर कोई और कोई दूसरा बनाया हुआ, इस, इसको एक मानव ही बनाया हुआ है दोस्तों। अब बात करते हैं क्या दिन अच्छा और बुरा होता है क्या? क्या इन क्या दिन और अच्छा और बुरा होता है क्या? कि इंसान के कर्म अच्छे बुरे होते हैं, ये बात हमको बताइए। दिन सब दिन अच्छा होता है, नहीं तो सब दिन बुरा होता है। तो मतलब क्या है ना, हर एक दिन किसी के साथ कुछ अच्छा हो रहा होता है, किसी के साथ कुछ बुरा हो रहा होता है। तो मतलब क्या है कि दिन अच्छा और बुरा नहीं है, इंसान के कर्म अच्छे और बुरे होते हैं, जिसके वजह से हर एक दिन अच्छा भी होता है, हर एक दिन बुरा भी होता है। तो इस बात को जब आप डीपली समझेंगे, रियलिटी में आएँगे, जो माइंड का कंडीशनिंग बन चुका है कि इस दिन को ये ते-, तेरह तारीख को, आठ तारीख को, ग्यारह तारीख को, या कोई भी तारीख आप मान लिए हुए उस दिन ऐसा नहीं करना चाहिए, तो मतलब उस दिन जो है कि कुछ नहीं होने वाला, उस तारीख को कुछ नहीं होने वाला। उस दिन जो है कि आप जो जो कर्म करेंगे, अच्छा कर्म करेंगे, बुरा कर्म करेंगे, उसके वजह से जो है कि अच्छा होने वाला है, बुरा होने वाला है, ना कि दिन और तारीख में कुछ पड़ा हुआ है दोस्तों। तो हर एक दिन अच्छा हो सकता है, हर एक दिन जो है कि आप चाहे तो अच्छा हो सकता है, लेकिन ये आपके मानने के ऊपर है कि आप क्या मान रहे हैं। हमारा ब्रेन जो है ना को सही और गलत में कुछ भी पता नहीं है। हमारा ब्रेन जो है ना सिर्फ ये देखता है कि आप क्या मानते हैं, दिन के बारे में क्या मान रहे हैं, तारीख के बारे में क्या मान रहे हैं, Counting के बारे में क्या मान रहे हैं। क्या Counting के बारे में कोई पार्टिकुलर नंबर को आप गलत मान रहे हैं तो माइंड उसको गलत मानेगा। बार बार आप मान रहे हैं तो माइंड भी कहेगा कि हमारे मालिक के लिए वो गलत है तो ये गलत है। अगर दिन को आप मान लिए कि इस दिन ये से ये होता है, इस दिन को ये करने से ये होता है, तो आपका ब्रेन क्या कहेगा, हमारे मालिक तो बार बार वही काम कर रहे हैं तो वही मेरे लिए सही है। तो ब्रेन को सही और गलत में कुछ तो पता ही नहीं है। आप बच्चा को कुछ क्या कुछ पता होता है कि जब बच्चा जन्म लेता है तो उसे कुछ भी पता नहीं होता, ना नंबर पता होता है, ना डेट पता होता है, ना भगवान के बारे में पता होता है, ना किसी के बारे में कुछ भी पता नहीं होता है। लेकिन उसको कौन बताता है? समाज का लोग बताता है और बच्चा मानते जाता है, बिलीव करते जाता है, तो बच्चा जो है कि एक दिन उसके लिए सच हो जाता है। हम भी तो, हम लोग भी तो एक समय के लिए बच्चे थे, लेकिन जो माने जिस चीज को, आज हम मोबाइल से वीडियो बना रहे हैं तो हम इसको मोबाइल बोलने लगे, बार बार मोबाइल बोले तब तो तब तो हम इसको मोबाइल बोल रहे हैं ना, नहीं तो फिर हम, ये तो मानने का फर्क है दोस्तों। क्या आप मानते हैं जिस चीज के, ये जो है ना ब्रेन की कंडीशनिंग जो हुई है ना, वो मानने की वजह से हुई है। अगर आप ऐसा नहीं मानते तो आपके साथ ये कंडीशनिंग नहीं बनती। इस कंडीशनिंग को तोड़ना होगा, इस कंडीशनिंग को जो है कि समझ के तोड़ना होगा। अपने से भी तोड़ सकते हैं या कोई काउंसलर का भी मदद लेकर के तोड़ सकते हैं। अपने से कैसे तोड़ सकते हैं, चलिए बात करते हैं इसके बारे में कि आप जिस चीज से आपको जिस, जिस डेट से, जिस, जिस काउंट से, जिस जो है कि जिस दिन से आपको डर लगता है, वो तो उसमें क्या करना है आपको, जैसे कि किसी को किसी को तेरह नंबर से डॉट हो रहा है, किसी को जो है कि आठ बार गिनना पड़ रहा है, किसी को जो है कि मतलब सोमवार, मंगलवार, बुधवार से दिक्कत हो रहा है। तो आपको क्या करना है कि बोलना है कि ये तो दिन है, ये तो जो है कि पहले समझना, ये तो दिन है, ना कि जो है कि ये कोई नंबर है, ये ये तो दिन है, ना कि इसके वजह से कुछ अच्छा होने वाला बुरा होना, हमने इसके बारे में गलत मान रखा है जिसके कारण से ये चीज हो रहा है। तो अब क्या करना है कि जहां आप आठ बार काउंट कर रहे थे वहां पर आपको क्या करना है कि आपको जो है कि मतलब दो बार काउंट करना है, ना कि जो है कि मतलब आठ बार काउंट करना है। तो क्या होगा, आप कंडीशनिंग तोड़ रहे हैं, तो माइंड जब कंडीशनिंग तोड़ेंगे तो ब्रेन के ऊपर प्रेशर बनेगा, तो वो प्रेशर आपके लिए अच्छा है, सहना है उस प्रेशर को। तब जब बार बार वो चीज करेंगे कि चलो भाई हाथ हाथ धो रहे हैं, ताला चेक इन कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, आठ बार कर रहे हैं, ठीक है, एक बार कर लो, दो बार कर लो, कर करके फिर जो है कि मन के ऊपर थोड़ा प्रेशर बनेगा, उस प्रेशर को सहना, क्योंकि आपको समझना ये तो दिन कुछ अच्छा बुरा नहीं, हम ही जो है कि ब्रेन का कंडीशनिंग हो गया, उसको सही और गलत में कुछ पता नहीं है, जिसके कारण से ये हो रहा है। धीरे धीरे जब आप बार बार करने लगेंगे तो ये प्रैक्टिस आप उसी तरह से दिन में भी सब दिन अच्छा होता है मान लीजिए, और जो है कि आप अपना मानिए कि हम जब भी अच्छा कर्म करेंगे तो अच्छा रिजल्ट आएगा, बुरा करेंगे तो बुरा रिजल्ट आएगा। तो मतलब क्या करना है, दिन को जो है कि नहीं पकड़ना है, बोलना है ठीक है कोई बात नहीं है। फिर जो है कि ऊपर प्रेशर बनेगा, धीरे धीरे जब आप इस बात को मानने लगेंगे कि हर एक दिन अच्छा होता है, हर एक जो है कि हम अपने कर्म अच्छा करेंगे तो हर एक दिन मेरा अच्छा होगा, तो फिर ये धीरे धीरे आपका बिलीफ बदलने लगेगा और आपका माइंड भी सच मानने लगेगा उसको, और आपका कंडीशनिंग टूट जाएगा। अपने से कर पाते हैं ये काम तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं तो दिए गए नंबर पर हमसे बात करके, कॉल करके, हमसे काउंसलिंग लेकर के आप जो है कि बाहर निकल सकते हैं इसको, क्योंकि हमने भी इससे सफर किया हुआ, हमने भी कंडीशनिंग को तोड़ने में म-, क्योंकि आप कॉन्शियस लेवल पर कंडीशनिंग थोड़ा तोड़ना है, सबकॉन्शियस माइंड के लेवल पर कंडीशनिंग को तोड़ना है, क्योंकि वो जल्दी निगेटिव चीज को अट्रैक्ट कर लेता है। इसीलिए सबकॉन्शियस माइंड को कंट्रोल करने के लिए उसको कंडीशनिंग को तोड़ना होगा, तब जाकर के आपके लाइफ में आपका जो बेवजह का डर लग रहा होता है वो चीज चेंज होगा, आपकी लाइफ में खुशियां आएगी, confidence आएगी। जहां आपको डर लग रहा है वहां पर आप आजाद महसूस करेंगे, वहां पर आप हंस सकते हैं, जहां डर लग रहा है वहीं पर हंसी आएगी आपके लाइफ में अंदर, और आप जो confidence है सारा काम कर पाएंगे। दोस्तों आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसको सब्सक्राइब कीजिए और दूसरे दूसरे ग्रुप में शेयर भी करें। Thank you guys, wish you wealth, be happy.